मुझे बड़ी खुशी होती है ये शेयर करने में कि मैं हर दोस्त को और जिसके पास भी बंगलो है हमारे कंट्री में जिसके पास भी विला है जिसके पास भी जमीन है मैं उनको ये चीज बार-बार शेयर करता हूँ बार-बार कन्विंस करने की कोशिक करता हूँ कि वो अपनी जमीन पे हैंड पंप ज़रूर लगवा है हैं हैंड पंप लगाने के बहुत अड़वांटेज हैं वो तो कभी डिटेल में बात करेंगे लेकिन हैंड पंप से आपक उतना पंप इसको पेडल करेंगे उतना ही पानी आएगा वेस नहीं होता एक तो इलिक्सिटी वेस नहीं होता ठीक है बहुत ज्यादा प्लंबिंग का मेकानिजम और पूरा नेटवर्ग बिचाना नहीं पड़ता इसका एक सिंपल एक बार आपने पंप लगवा लिया तो यह सालों साल चलता है साल में एक बार इसकी मेंटनेंस करनी होती है ग्रीजिंग करनी होती है इसका वाशर चेंज होता है थोड़ा बहुत वह आकर ऑइलिंग वगड़ा कर जाते है ठीक है तो जो हैंट पंप है वो आपकी फिजिकल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है और इसका एक अपना रोमैंस भी है इसकी एक अपनी स्टोरी लाइन है और लिमिटेड वाटर इक्स्ट्रैक्शन होने से हमारा जो अंडरग्राउंड वाटर है वो बहुत-बहुत सेव होगा यह जो हम स्टार्टर के उपर एक बटन पर अंगुठा दबा देते हैं और फि स्टेविंग वाटर इन अवर कंट्री इन अ मेजर मेजर वे बहुत भड़ी तरहिके से हम पानी को असकते हैं कि हर जगा हम हैंड पंप लगवाएं ठीक है क्योंकि इसमें एक फिजिकल एंवाल्मेंट होती है आप उतना ही निकालेंगे जितनी आपकी जरूरत होती है ठीक पर भी तीन-चार हैंड पंप बच्चों को आदर डालनी चाहिए कि वो जाके हैंड पंप से पानी लें हैंड पंप से हाथ धोएं खाना खाने से पहले कैफिटेरिया जाने से पहले कैफिटेरिया के बाहर आने से मेस के हॉस्टल में नीचे हैंड पंप ज़रूर लगे होन कि हुआ सकते हैं कि अूरी यह नैं कि अuba मत모ड़ा से, और है स्कते है उलसा, रिए और हुआ सयता है कोला चाहिwn चाहिं किक बाथ लैं कि अफ़ाहिए कि अ करें टुब झाल झाल